Hello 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 hello, welcome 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 everyone. सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है। और रियली में जैसे बच्चे कमेंट कर रहे हैं eagerly waiting for this video, तो बिल्कुल हम सभी इस वीडियो का, इस सेशन का बहुत बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, because कि यहाँ पे सभी की नीड है कि ALP CBT 2 के लिए, जो कि ALP CBT 2 में जो कि पार्ट बी होता है, वो पार्ट बी जो कि 75 क्वेश्चंस का होता है, वो पार्ट बी जो है जिसको ट्रेड टेस्ट कहते हैं, वो ट्रेड टेस्ट क्या होना चाहिए, क्या चूज करना चाहिए if you are a mechanical engineer. अगर आप मैकेनिकल की फील्ड से हैं तो वो ट्रेड टेस्ट आपका क्या होना चाहिए। क्लियर है? ये हमारा सीधा सीधा जो है वो हमारा क्वेश्चन था, ठीक है, यही हमारा डाउट था कि हम ये समझना चाह रहे थे कि क्या-क्या होना चाहिए। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करें कि एप्लीकेबल ट्रेड्स हैं कौन-कौन से आपके पास, एप्लीकेबल ट्रेड्स, ठीक है। तो ये समझ लीजिए जितने भी हमारे Mechanical रिलेटेड ट्रेड्स हैं, Mechanical रिलेटेड ट्रेड्स हैं, उन सब में हम एप्लीकेबल हैं, ठीक है। तो अब देखिए बच्चों, इस वीडियो का माध्यम यही है कि आपको कोई मैं एक चीज फिक्स नहीं बताऊं कि यही करो या वो करो। देखिए अल्टीमेटली डिसीजन तो आपने लेना भैया, आपका पेपर है, तो मैं ये कहने वाला तो नहीं हूं कि सिर्फ यही ट्रेड भरो। बस हाँ, मेरा यहाँ पे है कि मैं आपको क्लैरिटी पूरी, तो वीडियो चाहे लंबा जाए छोटा जाए, मैं आपको क्लैरिटी पूरी दे सकता हूं कि इस वीडियो में, ताकि आपको ये समझ पाए कि अगर मैं ये ट्रेड लेता हूं तो क्या-क्या मुझे चीजें कवर करनी पड़ेगी, अगर मैं ये ट्रेड लेता हूं तो क्या कवर करना पड़ेगा, इस सब चीजों के बारे में हम बात करने वाले हैं, ठीक है, जिससे आपको डिसीजन लेने में और हेल्प मिलेगी। तो देखिए बच्चों, जब हम Mechanical के सभी ट्रेड्स की बात करते हैं जिसमें Mechanical एप्लीकेबल होता है, तो उसके अंदर कौन-कौन से ट्रेड्स आते हैं, तो याद रखिएगा Mechanical एप्लीकेबल ट्रेड्स क्या है। तो मैं सभी ट्रेड्स यहां पे लिख रहा हूं जो जो हमारे लिए एप्लीकेबल है। वो है फिटर, वो है fitter, mechanic motor vehicle, Motor vehicle, we have turner या tractor mechanic, we have tractor mechanic, we have mechanic diesel, mechanic diesel, we have turner, ठीक है, we have a turner, we have a machinist. देखते जाइएगा सारा आराम से, इसलिए मैंने कहा कोई जल्दी में डिसीजन लीजिए। देखिए डिसीजन लेने के लिए ये वीडियो को पूरा देखना जरूरी है। आप ये मत सोचिए कि मैं आऊं और फटाफट आपको दो ट्रेड बता दूं और आपको कि अच्छा ये लेना था, thank you very much, ऐसा नहीं होगा। क्लियरिटी देना मेरा काम है, आप पूरी क्लैरिटी से देखिएगा पूरा वीडियो, ऑटोमेटिकली आपको डिसीजन लेना आसान हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद RAC मैकेनिक, आरएसी मैकेनिक, क्योंकि जो नाम से है ना, जरूरी नहीं है कि चीजें नाम से जैसी हैं वैसी वैसी हो, इसलिए वो क्लियर होना जरूरी है, ठीक है। Mill wright mechanic, mill wright mechanic, ठीक है। Heat engine, heat engine and उसके बाद जो है आपका मैकेनिक। अब देखिए बच्चों, यहां पे आप दो तरह के बच्चे एप्लीकेबल हैं, ठीक है। एक जो आईटीआई करे हुए हैं, एक जो बीटेक या डिप्लोमा करे हुए हैं, ठीक है। बीटेक तो मैं फिर भी कंसिडर नहीं करता, लेकिन डिप्लोमा वाले बेसिकली। तो आईटीआई करे हुए के लिए तो कोई दिक्कत नहीं है। आईटीआई में तो हम यही बोलेंगे कि इनमें से जिस ट्रेड से आपने आईटीआई करी है मोस्ट प्रोबेबली आपके लिए वही सही है, है ना। जिस ट्रेड से आपने आईटीआई करी है आपके लिए वही सही है, तो मतलब वो आईटीआई के लिए डिस्कशन की जरूरत ही नहीं है। आईटीआई के लिए तो आप सीधा बोलें कि जिस ट्रेड से करा है वो आईटीआई उसी ट्रेड से भरें आप। लेकिन बात है डिप्लोमा इंजीनियर्स के लिए कि जो डिप्लोमा बच्चे हैं या बीटेक बच्चा है, अगर बीटेक भी भर रहा है, वैसे पता नहीं, लेकिन डिप्लोमा भी इंजीनियर्स जो हैं मेनली उनके लिए जब हम बात करते हैं तो यहाँ पे उनके लिए डिसाइड करना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है। क्यों? क्योंकि उनके किसी भी सब्जेक्ट में ऐसे सब्जेक्ट के नाम डायरेक्ट नहीं होते हैं। मतलब आरईसी होता है, ठीक है ना, और डीजल होता है सिर्फ, ठीक है, और हीट इंजन होता है। तो इस चक्कर में बच्चा जनरली इन टॉपिक्स की तरफ चला जाता है क्योंकि उसने और कोई नाम सुने भी नहीं है।
ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम देखें, यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो पहले तो मैं कुछ नाम ऐसे हटा देता हूँ, इसलिए बच्चों मैंने कहा कि मैं ये बता रहा हूँ वीडियो डिप्लोमा के लिए, ठीक है। जिसका आईटीआई है वो कुछ भी ले सकता है, अगर किसी ने आईटीआई ट्रैक्टर मैकेनिक में ही किया है तो ये ट्रैक्टर मैकेनिक ही भरो, ठीक है ना। तो उसके लिए बात नहीं है, बात यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि अगर इनमें से अगर हम देखें तो कौन से ट्रेड ऐसे हैं जो डिप्लोमा वालों को भरने ही नहीं चाहिए, तो वो मैं बिल्कुल हटा देता हूं। जैसे कि डिप्लोमा में ट्रैक्टर मैकेनिक के बारे में आपको सोचने की कोई जरूरत नहीं है, तो मेरे हिसाब से ट्रैक्टर मैकेनिक पहले बिल्कुल रिमूव कर दें, जो बिल्कुल हट सकते हैं ताकि हम शॉर्टलिस्ट कर पाएं। आप जो है मैकेनिक मोटर व्हीकल भी हटा सकते हैं बच्चे, क्योंकि मैकेनिक मोटर व्हीकल भी आप लोगों का रेडी नहीं हो सकता है। जनरली अगर कोई ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग से है तो वो बिल्कुल कर सकता है, ठीक है ना। अगर कोई ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग से है तो बिल्कुल कर सकता है, तो उसके लिए आप छोड़ सकते हैं कि ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग वाला कर सकता है। लेकिन जैसे मिल राइट मैकेनिक आप हटा सकते हैं, मिल राइट मैकेनिक को, ठीक है। आप सिर्फ मैकेनिक को भी हटा सकते हैं। तो ये कुछ ट्रेड हैं जिनको आप हटा सकते हैं। ऐसे ही अगर हम बात करें तो फिर अब हमारे पास ट्रेड क्या बचते हैं, अब हमारे पास बचता है फिटर या mechanic motor vehicle, diesel mechanic, turner, machinist, RAC mechanic और हीट इंजन, ठीक है। तो पहले राउंड में मैंने कुछ ट्रेड यहाँ पे हटा दिए, ठीक है। लेकिन अब मैं आपको कहूंगा कि यहाँ पे आप अब आप डिप्लोमा करे हुए हैं तो अब जरूरी ही नहीं है कि आपकी थर्मल बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो, जरूरी नहीं है कि आपकी प्रोडक्शन बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो, ठीक है ना। आकाश ये भी बताऊंगा बेटा मैं कि मैं क्या पढ़ा सकता हूं आपको, मैं वो भी बताऊंगा आपको, ठीक है। वैसे तो मैं वो पढ़ाऊंगा जो आप पढ़ना चाहेंगे, ठीक है। ज्यादा बच्चे जो चीज पढ़ना चाहेंगे मैं वो पढ़ाऊंगा, बट मैं फिर भी आपको बता दूं कि यहाँ पे ज्यादा कोशिश करें एक जैसा भरेंगे तो करना आसान हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं आपको बताऊं बच्चों कि अगर इसमें से भी हम देखें तो मैं थोड़ा थोड़ा सा यहाँ पे अलाइनमेंट बता देता हूँ किधर की तरफ ज्यादा है, फिर मैं प्रॉपर आपको बताऊंगा। जैसे कि अगर हम बात करें तो हमारे पास टर्नर मशीनिस्ट, टर्नर मशीनिस्ट ये दो ऐसे ट्रेड हैं जो प्रॉपर प्रोडक्शन की तरफ हैं। तो मुझे नहीं लगता इतना ज्यादा डिटेल में आपको पढ़ना आसान होगा, जैसे कि लेथ की पूरी डिटेल एक एक पार्ट के ऊपर प्रॉपर डिस्कशन, मिलिंग का पूरा पूरा डिस्कशन। तो जब आप टर्नर और मशीनिस्ट जैसे ट्रेड उठाते हैं तो यहाँ पे आपको बहुत प्रोडक्शन की डिटेल में जाना होता है, जहाँ मुझे लगता है कि थोड़ा सा और टफ आप लोगों के लिए हो जाता है, क्योंकि साथ साथ डिप्लोमा वालों को दूसरे पेपर भी देखने होते हैं। भाई इसी के साथ साथ जून में ही आपका एसएससी भी होगा, तो मतलब कहीं ना कहीं दूसरे पेपर भी ऐसे हैं जिनको आप बिल्कुल नहीं छोड़ सकते।
तो मुझे लगता है कि सीबीटी टू जब तक देने का टाइम आएगा तब तक टाइम बहुत कम होगा, क्योंकि अगस्त में सीबीटी वन खत्म हो रहा है, सितंबर में सीबीटी टू है डेट्स के हिसाब से। तो ऐसे में टाइम बहुत ज्यादा नहीं है, आप जो करेंगे वो पहले से ही करके रखेंगे, उस टाइम तो सिर्फ रिवाइज करने का टाइम है। तो ऐसे में बच्चों, ऐसे में अगर हम बोलें तो यहाँ पे मेरी राय तो यही है कि टर्नर मशीनिस्ट की तरफ थोड़ा सा हम अवॉइड कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि दिक्कत ये नहीं है कि टर्नर मशीनिस्ट हमसे हो नहीं सकता, लेकिन टर्नर मशीनिस्ट जो है वो हमारे और पेपर में इतनी हेल्प नहीं करेगा, समझ ना। ये जो है थोड़े से प्रोडक्शन बेस्ड ज्यादा है, मोर प्रोडक्शन बेस्ड, और हमारे जो इसके पैरेलल पेपर होंगे उनमें इतनी हेल्प नहीं करेगा, क्योंकि जितनी डिटेल में इसमें प्रोडक्शन रहती है उतनी डिटेल में किसी और पेपर में नहीं आती है, ठीक है ना। तो अब ऐसे में बच्चों ये दो ट्रेड भी यहां पे कट होते हैं और अपने पास क्या बचता है, fitter, motor mechanical, mechanic diesel, RAC, heat engine. अब इसमें भी मैं बता दूं बच्चों, मैकेनिक मोटर व्हीकल भी सिर्फ और सिर्फ वही भरे, जैसे ये वाला वही भरे जो प्रोडक्शन बहुत अच्छी रखता है अपनी, जिसको बहुत प्रोडक्शन हलवा लगती है वो इस पे जा सकता है। लेकिन मैकेनिक मोटर व्हीकल की अगर हम बात करें तो मैकेनिकल मोटर व्हीकल वही भरे जो ऑटोमोबाइल फील्ड से है, जो ऑटोमोबाइल फील्ड से है वो मैकेनिकल मोटर व्हीकल कर सकता है, उसके लिए इजी है, नहीं तो बाकियों के लिए इतना आसान नहीं है। तो फिर ये भी एक यूनिक अलग हो जाता है, तो इसलिए इसको भी मैं कट कर ही देता हूं। अब देखिए बच्चों, अब ये जो मैंने कट कर दिए तो अब इतना तो क्लियर हो गया कि इतने ट्रेड में से मेनली हमारे पास क्या-क्या ट्रेड बचे हैं। तो अब देखिए इतने ट्रेड में से मेनली जो अपने पास बचे हैं वो क्या-क्या हैं, वो है हमारे पास फिटर, वो है हमारे पास मैकेनिक डीजल। अब इनकी डिटेल में मैं आपको डिस्कस जरूर करूंगा। मैकेनिक डीजल, वो है हमारे पास आरएसी मैकेनिक, ठीक है, वो है हमारे पास हीट इंजन। अब देखिए ये हैं। अब इनमें बच्चे जनरली जब ज्यादा आइडिया नहीं होता तो फिटर को भी बच्चे छोड़ देते हैं, क्योंकि फिटर भी ट्रेड बेस्ड हो जाता है। फिटर को भी बच्चे छोड़ देते हैं क्योंकि फिटर भी जनरली वही चूज करता है जो आईटीआई ट्रेड बेस्ड है। लेकिन उससे पहले मैं फिटर को छोड़ने से पहले आपकी नजर थोड़ा सा दौड़ाना चाहूंगा फिटर की ही तरफ, कि अगर आप फिटर के सिलेबस को देखेंगे, अगर आप फिटर के सिलेबस को देखेंगे तो क्या चीजें आपको नजर आती है, एक बार नजर मार लेते हैं, ठीक है।
ताकि अगर आप छोड़ना चाहते हैं फिटर या फिटर को नहीं चूज करते हैं तो आपको पता हो कि क्यों नहीं चूज कर रहे हैं। तो डीजीईटी द्वारा जो सिलेबस दिया गया है, ठीक है ना, उसको हम देखते हैं। डायरेक्टर जनरल ऑफ ट्रेनिंग जो आईटीआई के सिलेबस बनाता है वो डिपार्टमेंट है ये, उसके थ्रू जो लॉन्च होता है that is called craftsman training scheme, CTS जिसे बोलते हैं, वो क्या है आइए देखते हैं। तो फिटर की अगर हम बात करें तो फिटर में जिस तरह का सिलेबस होता है वो आप यहाँ देख सकते हैं। कोर्स इंफॉर्मेशन, अभी आगे पूरा सिलेबस डिस्कशन होगा, थोड़ा छोटा कर देते हैं इसे, एक सेकंड बच्चों, अभी डिटेल में मैं जा रहा हूँ। हम्म, देखिए अब यहाँ पे क्या क्या आता है बच्चों, यहाँ पे आता है आपका किस तरह की चीजें, जैसे कि आप देखते हो टूल्स एंड इंस्ट्रूमेंट के बारे में, ठीक है। अब टूल्स में जितने भी फिटिंग टूल्स हैं, जितने भी अदर टूल्स हैं, सब के बारे में। तो यहाँ पे मैं आपको कुछ चीजें बता दूं बच्चों, जो मैं अलग से भी लिख देता हूं कि टूल्स एंड इंस्ट्रूमेंट्स, ये मैं क्यों लिख रहा हूं अभी बताऊंगा आपको। टूल्स मैं सिर्फ फिटर के वजह से नहीं, ये मैं जनरली लिख रहा हूं, क्यों लिख रहा हूं अभी बताऊंगा आपको। टूल्स एंड इंस्ट्रूमेंट, देखो यहाँ पे ये सिलेबस में दिया हुआ है टूल्स एंड इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में, ठीक है। इसके अलावा बेसिक फिटिंग्स जो ऑपरेशंस हैं उनके बारे में दिया हुआ है, फिटिंग्स रिलेटेड जो हैंड टूल्स होते हैं उनके बारे में दिया हुआ है, ठीक है। ड्राइंग्स ड्राइंग्स के बारे में दिया हुआ है, फिटिंग की ड्राइंग्स को समझना, ऐसे कई सारे प्रैक्टिकल यहाँ पे चीजें डिस्कस हुई हुई हैं जो सिलेबस में है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे बच्चों जितनी भी ये टूल्स और इंस्ट्रूमेंट से रिलेटेड चीजें हैं ना, याद रखिए उसके हिसाब से आप ये मत सोचिए कि फिटिंग यही है। फिटिंग जो है वो अपने आप में पूरा पूरा फिटिंग आगे का कंप्लीट प्रोडक्शन भी है इसमें लगभग पार्ट, और टूल्स एंड इंस्ट्रूमेंट वाला पार्ट भी है। क्योंकि आईटीआई के जब आप कोई भी ट्रेड उठाते हैं तो उसमें कुछ पोर्शन कॉमन ट्रेड जैसा होता है, और वो टूल्स स्पेशली टूल्स वाला जो पोर्शन है, टूल्स एंड इंस्ट्रूमेंट वाला, वो कहीं ना कहीं कॉमन ट्रेड्स में आता है, वो मतलब आपको सब में दिखाई देगा। फिर उसके बाद आते हैं उन टूल्स की बारी जो उस ट्रेड से रिलेटेड है, कि अगर आप कर रहे हैं यहाँ पे बात फिटर की तो फिटर से रिलेटेड टूल्स होंगे, ठीक है ना। एक तो हो गया common tools, common tools and instruments आपसे पूछ सकता है, जैसे माइक्रोमीटर इसमें भी पूछ सकता है और किसी और ट्रेड में भी पूछ सकता है। लेकिन कुछ होते हैं फिटिंग बेस्ड टूल्स, चाहे वो फाइल्स हो या कुछ है, वो वो हो गए जिस ट्रेड की आप बात कर रहे हैं।
क्लियर है? तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो ऐसे हमारे पास पूरा सिलेबस अगर आप देखोगे तो उसमें कॉमन ट्रेड्स के पोर्शन सेम होंगे, बाकी जिग्स फिक्सचर्स हैं, फिटिंग्स हैं, वेल्डिंग है, ये पूरा पोर्शन कवर करेगा हमारा। जैसे ये लिखा है ना सिलेबस फॉर फिटर ट्रेड। अब इस सिलेबस को अगर आप देखोगे तो इस सिलेबस में पूरा importance of trade, training, safety, ठीक है, फर्स्ट एड मेथड्स। अब यहाँ पे मैं एक और चीज लिखना चाहूंगा, सेफ्टी। अभी ये क्यों लिख रहा हूं ये सब अभी आपको पता चलेगा। ऐसे ही यहाँ पे अगर आप देखोगे तो और आगे चलें हम, क्या क्या और कवर होता है यहाँ पे। Linear measurements, calipers, hermaphrodite, centre punch, dot punch, V blocks, सारे इंस्ट्रूमेंट लगभग जो आप मेजरमेंट मेट्रोलॉजी में पढ़ते हैं अपने जेई लेवल पे, वो सारे इंस्ट्रूमेंट्स यहाँ पे रहते हैं, ठीक है ना। Different types of marking, marking out lines, filing, जैसे मैंने कहा था कि फिटर है तो फाइलिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, तो different types of filing, hacksaws, जो भी आप टूल्स यूज कर रहे हैं लाइक अ हैकसॉज, वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। मार्किंग बहुत इंपॉर्टेंट है, चिपिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मतलब जितना भी आप वर्कशॉप पे काम करते हैं ना, वो सारी चीजें यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है इस पूरे फिटिंग के आसपास। क्लियर है? और सारा सिलेबस जो है उसी से रिलेटेड है बच्चों, पूरा पूरा सिलेबस देखिए, कंप्लीट सिलेबस है, ये चलता ही जा रहा है, ये पूरा पूरा उसी से रिलेटेड है और अच्छा खासा। और मैं कहूंगा कि सिलेबसेस को जरूर देखें, चाहे तो मैं ग्रुप में भी सिलेबस को डाल दूंगा सभी ट्रेड्स के, आप सिलेबसेस को जरूर देखें, ठीक है ना। अपने डिसीजन लेने से पहले थोड़ा सिलेबस पे भी नजर आप मार सकते हैं, ठीक है। वैसे तो बहुत बड़ा सिलेबस है, लेकिन हाईलाइटेड चीजें अगर आपको देखनी है कि यार इतना बड़ा सिलेबस है, इसमें से एक्चुअली देखो ना कितना बड़ा सिलेबस है, इसमें से एक्चुअली में आ क्या रहा है सर, या पेपर में क्या आ रहा है। ये तो सिलेबस फर्स्ट ईयर का था जो पहले दिखाया, अब सेकंड ईयर का स्टार्ट है, तो ऐसा देखे तो पूरा इलेबोरेटेड सिलेबस है, मतलब बहुत बड़ा सिलेबस है। तो अब सिलेबस को देख के आपको आइडिया लगेगा नहीं, क्यों? क्योंकि एग्जांपल दिखाता हूं मैं, जैसे आपने फिटर ट्रेड छेड़ा, अब ऐसे ही मैं आपको बोलूं मैकेनिकल डीजल खोल के देख लो सिलेबस, एग्जाम्पल देखो, मैकेनिकल डीजल खोल के देखो सिलेबस, आपने मैकेनिकल डीजल खोला, अब देखिए बहुत सारी चीजें इसमें भी आपको सेम दिखेंगी, जैसे कि जैसे कि मैं आपको दिखाता हूं, देखिए ट्रेड सिलेबस को अगर हम देखें तो this is your trade syllabus, This is your trade syllabus first year, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे भी जो है आपका मे-, सबसे पहले मेजरिंग एंड मार्किंग टूल्स आ गया, मेजरिंग एंड मार्किंग टूल्स, इसीलिए मैंने वो वहां लिखा है क्योंकि मेजरिंग और मार्किंग टूल्स जितने भी हैं बच्चों वो सब ट्रेड्स में कॉमन है, वो सब ट्रेड्स में कॉमन है। उसके अलावा फिर चीजें ऐड होती हैं, जैसे वहां फिटिंग की चीजें ऐड हुई थी, ऐसे डीजल मैकेनिक में मैकेनिक डीजल जो मतलब डीजल इंजन के असेंबली से रिलेटेड जितने भी टूल्स यूज होते हैं वो सबका जिक्र होगा, वो और ऐड हो जाता है, ठीक है। बाकी जो बेसिक टूल्स हैं जैसे मैंने स्क्राइबर, पंचेस वगैरह बोले थे, वो देखो सब यहाँ पे भी सब कुछ लिखा। अगर आप कंपेयर करोगे सिलेबस तो आपको यहाँ तक चीजें सेम दिखाई देंगी। एक तरह से कह लो जो आईटीआई का फर्स्ट ईयर टाइप होता है वो लगभग लगभग कॉमन ट्रेड जैसा होता है, हैक्सॉ वगैरह सब हुआ इसमें, कटिंग टूल्स हो गए आपके, ठीक है। बस इंजन से रिलेटेड क्या आ जाएगा, देखो इंजन से रिलेटेड आ जाएगा जैसे वॉशर्स, टाइप्स ऑफ गास्केट्स, ये कुछ और डिटेलिंग आ गई, ठीक है ना। आपके फास्टनर्स आ गए, स्क्रूज, नट्स, बोल्ट्स, क्योंकि ये आप यूज करते हो हमारे इंजन में, इंजन असेंबली में, तो ये और ऐड हो गए उसमें, ये अलग-अलग आ गए। जैसे वहां फिटिंग के ऊपर फोकस था, यहाँ आप इसके ऊपर हो गया। तो ऐसे ही इसका भी सिलेबस बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बड़ा सिलेबस है बच्चों। तो आप सिलेबस देख के ना आइडिया नहीं लगा पाओगे कि एक्चुअली में पेपर मेरे लिए आसान है या ये टफ है ट्रेड, ठीक है। इसलिए मैंने आपको पहले ही सिलेबस दिखा दिया कि सिलेबस, मैं कह रहा हूं नजर मारो, देखो जरूर, लेकिन सिलेबस से भी आपको ऐसा आइडिया नहीं लगेगा या इतने बड़े सिलेबस को देख के आपको ये नहीं समझ में आएगा कि यार यही ट्रेड मुझे लेना चाहिए, ये नहीं। इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा और डिटेल में जाना पड़ेगा आपको। क्या आपको look at the question paper. जैसे कि मैं यहाँ पे कहूंगा कि अगर आप चाहते हैं, देखिए अगर आप चाहते हैं कि आपको आने वाले और पेपरों में भी बेनिफिट हो, तो ऐसे केस में मैं आपको कहूंगा बच्चे कि ऐसे केस में आप फिटर को भी छोड़ सकते हैं। लेकिन जो बच्चे फिटर से करना चाहते हैं वो कर सकते हैं, बहुत कोई मुश्किल नहीं है, प्रोडक्शन है, सब कुछ है फिटर में भी। लेकिन अगर आप चाहें तो फिटर को आप छोड़ सकते हैं। जैसे अगर मैं तैयारी करा रहा हूं तो हमारे पास तो फिटर की भी तैयारी अवेलेबल रहेगी, बट आप चाहें तो फिलहाल छोड़ सकते हैं फिटर को। लेकिन अगर किसी ने भरा है तो वो तैयारी कर सकता है। आईटीआई वाला तो देखिए करेगा, आईटीआई का फिटर का बच्चा बहुत सारा होता है, 40-50% बच्चा फिटर का ही होता है, तो वो तैयारी कर सकता है। लेकिन अगर डिप्लोमा का बच्चा है तो दे कैन लीव फिटर, वो फिटर को छोड़ सकता है, वो फिटर को छोड़ सकता है। तो अगर आप फिटर को छोड़ते हैं तो बच्चे आपके पास प्योर डिप्लोमा के लिए सिर्फ और सिर्फ बचते हैं मैकेनिक डीजल, आरएसी मैकेनिक और हीट इंजन। अब बात को ध्यान से सुनेगा, अब मैं आपको पेपर बेस्ड चलाने की कोशिश करूंगा। तो देखिए कुल मिला के ना, अगर आप चाहते हैं कि इन ट्रेड्स को लें तो it they can help in your other exam also, other exam also. ठीक है, ये चीज भी ध्यान में रखने वाली बात है ना कि क्या ये ट्रेड लेके मेरे को फायदा हो भी रहा है कि नहीं। क्यों मैं अदर एग्जाम की बात कर रहा हूं, बच्चे ये भी कह सकते हैं कि सर मुझे अदर एग्जाम से मतलब नहीं, मुझे तो सिर्फ यही निकालना है। तो मैं आपको बता दूं अदर एग्जाम से मतलब होना क्यों जरूरी है, क्योंकि आप सबको पता है बच्चे पार्ट बी जो है, आप सबको पता है पार्ट बी जो है वो क्वालिफाइंग इन नेचर है। सबसे पहली बात ये आपको बात भूलनी नहीं है कि आपका क्वालिफाइंग इन नेचर है, आपको जो नंबर लाने हैं, जो नंबर की रेस है वो पार्ट ए में है। ठीक है, जो नंबर की रेस है सीबीटी टू की वो किसकी है, वो पार्ट ए की है। जो पार्ट बी ट्रेड टेस्ट है वो क्वालिफाइंग इन नेचर है, मतलब आपको 75 क्वेश्चंस जो आएंगे उसमें से आपको उसका सिर्फ और सिर्फ 35% ही लाना है, आपको उसका सिर्फ 35% ही लाना है। ठीक है ना, जिसमें अगर मैं बोलूं तो there is only 26 marks required. कितना मार्क्स रिक्वायर्ड है, 26, समझ रहे ना। तो मतलब आपको 75 में से 26 क्वेश्चन को जो है वो सही करना है बच्चों। तो अब ऐसे में समझ लीजिए कि आपको ये टेंशन नहीं, इसलिए मैंने कहा कि पूरा सिलेबस आप देख लो भले ही एक बार, एक बार तो देखना बनता है, लेकिन आपको सिलेबस के बेसिस पे सब्जेक्ट को चूज आप नहीं कर पाओगे, क्योंकि सिलेबस इतना वास्ट है और इतनी कॉमन चीजें दोनों में है कि आप क्लासीफाई नहीं कर पाओगे इस सिलेबस को चूज करें या इस सिलेबस को चूज करें। इसलिए मैं थोड़ा और इजी आपके लिए कर दे रहा हूं कि ये बात को अगर आप ध्यान में रखोगे, ठीक है ना, एक बात कि आपको सिर्फ और सिर्फ 26 मार्क्स क्रॉस करना है। दूसरी बात आपको जो ध्यान में रखनी है वो ये रखनी है कि जो भी मैं पढ़ूंगा, क्योंकि बहुत ज्यादा टाइम इसमें आप नहीं देंगे, आप देंगे अपना पार्ट ए, पार्ट ए में टाइम, ठीक है। आप सिर्फ अभी पढ़ेंगे, रिवीजन करके नोट्स बना के रख देंगे, उसके बाद आपको सिर्फ लास्ट महीने में जब सीबीटी टू का डेट आएगा तो रिवाइज करना है, बस अपने पार्ट ए के साथ रोज एक डेढ़ घंटा रिवाइज करेंगे। तो ऐसे में बच्चों ये जरूरी है कि जो भी आप इसमें टाइम इन्वेस्ट करते हैं helps in other paper also, ये आपको दूसरे पेपर में भी हेल्प करना चाहिए, ठीक है ना। तो अब यहां पे मैं बता दूं बच्चों कि जो भी मैंने ट्रेड बताए हैं आपको, that is your RAC mechanic, mechanic diesel और हीट इंजन।
ठीक है, इसमें जो आपको आने वाले पेपरों में हेल्प नहीं करेगा, ठीक है, वो मैं आपको बताता हूं। आरएसी आपको लगेगा नहीं, यकीन नहीं आएगा, क्योंकि आपको लगेगा कि आरएसी तो बहुत है यार, आरएसी तो आरएसी तो आरएसी है, पर याद रखिए हमारे अदर कंपटीशन में आरएसी का मतलब होता है एसी तो बहुत ही कम आता है एयर कंडीशनिंग, लेकिन एयर कंडीशनिंग के अलावा आपका जो मतलब होता है वो होता है सिर्फ किससे, वीसीआरएस से, वीएआरएस से, थोड़ा बहुत रेफ्रिजरेंट की प्रॉपर्टी से, और बस, और थोड़ा साइकोमेट्री चार्ट से। तो यहां पे याद रखिए बच्चों, not benefit, not so much benefit in other exam. पर जिसने ये ट्रेड भर लिया है कोई दिक्कत नहीं है, आप उतना कर लें जितना आपका पेपर निकल सकता है, बट आरएसी आसान नहीं है, मतलब इनसे ज्यादा टफ है आरएसी, क्योंकि इसमें मेंटेनेंस भी है। इसमें आप याद रखिए एयर कंडीशनिंग भी है, और एयर कंडीशनिंग जैसे आप आरएसी पढ़ते हैं ना कंपटीशन के लिए, तो कंपटीशन में आप सिर्फ रेफ्रिजरेशन पढ़ते हैं बच्चे, एयर कंडीशनिंग के नाम पे आप सिर्फ साइकोमेट्री चार्ट पढ़ते हैं। लेकिन ये आरएसी मैकेनिक है, इसे साइकोमेट्री चार्ट से मतलब नहीं, आरएसी मैकेनिक है, यहाँ साइकोमेट्री चार्ट नहीं है, एयर कंडीशनिंग की मेंटेनेंस है, मैकेनिक है पूरी। तो एयर कंडीशनिंग को पूरा मैकेनिक करना मतलब एयर कंडीशनिंग को पूरा खोलना बंद करना, हर चीज समझना उसकी, वो थोड़ा सा डिफिकल्ट पार्ट हो जाता है, और एयर कंडीशनिंग का कंप्लीट मेंटेनेंस जो है वो काफी टफ हो जाता है। तो इसलिए मैं ये भी जो है वो सलाह नहीं देता हूं कि आरएसी मैकेनिक भर लें, लेकिन अगर जिन्होंने भरा भी है तो कोई समस्या नहीं है, आप फोकस करें कि बस 26-30 मार्क्स का आपका जुगाड़ हो जाए, ठीक है, 30 प्लस मार्क्स कैसे भी करके आ जाएं जिससे आप क्वालिफाई कर जाएं। समझ आ रही बात? बट यहां पे ये जो दो सब्जेक्ट हैं ये आपके अदर एग्जाम्स में भी आपको हेल्प करते हैं, ये आपके helpful, helpful in other exams. तो देखिए इतने ट्रेड से करते करते मैं आखिरी के दो ट्रेड में आया हूं, that is your mechanic diesel और हीट इंजन। ये किसके लिए बोल रहा हूं मैं? For JE level, JE level के लिए, डिप्लोमा लेवल के लिए, जो डिप्लोमा लेवल के बच्चे हैं, ठीक है ना, उनके लिए ये दो सब्जेक्ट जो है वो एग्जाम में काफी हेल्प करते हैं, ठीक है ना। बिल्कुल सोलम कुमार जी, ठीक है। आरएसी मैकेनिक उतना हेल्प नहीं करेगा, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आरएसी मैकेनिक का सिलेबस बेकार है, सिलेबस सिलेबस सब ठीक है, लेकिन वो आपके एग्जाम में ज्यादा हेल्प नहीं करेगा, क्योंकि एग्जाम में जो चीजें पूछी जाती है वो इतनी डिटेल में नहीं होती हैं। आरएसी बेसिक बेसिक पूछी जाती है, वीसीआरएस, वीआरएस, रेफ्रिजरेंट और साइकोमेट्री चार्ट। यहाँ साइकोमेट्री चार्ट से कोई मतलब नहीं है, यहाँ एयर कंडीशनिंग की मेंटेनेंस और रेफ्रिजरेटर की मेंटेनेंस, मतलब वो चीजें ज्यादा हैं जो आपके अदर एग्जाम में नहीं आती हैं।
यहाँ रिसर्च वाले टॉपिक नहीं है कि वीसीआरएस पे क्वेश्चन आ जाएगा, एक आधा कोई आगे आ गया, नहीं तो वीसीआरएस पे ऐसा कुछ नहीं है, वीआरएस पे ऐसा कुछ नहीं है। आपको सिर्फ पार्ट्स पूछे जाएंगे, पार्ट्स की मेंटेनेंस पूछी जाएगी, पार्ट्स का मटेरियल पूछा जाएगा, मटेरियल की आपकी मटेरियल की प्रॉपर्टी पूछी जाएगी, टेम्परेचर पूछे जाएंगे, डेटा पूछा जाएगा। तो उन चीजों में ऐसे में आरएसी काफी टफ हो जाती है, ठीक है। तो बस अब आपने मतलब की पढ़ लेंगे तो आरएसी जिन्होंने भरा है वो निराश होने की जरूरत नहीं है, वो आराम से आरएसी को क्रैक कर लेंगे। अब आती है बात बच्चों, मैकेनिक डीजल और हीट इंजन में क्या अंतर है, या इन दोनों में अगर मुझे भरना है तो कौन सा भर के मुझे ज्यादा फायदा होगा, ठीक है। अब मैं पहले बता दूं बच्चों, जो भी मैं लास्ट अगर किसी निष्कर्ष में मैं पहुंचा तो वो मेरी एक व्यक्तिगत राय होगी, बाकी आप मैं कहूंगा अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करें और उसके हिसाब से मेरी बातें सुन के अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करके आप चूज करेंगे, ठीक है। ये नहीं कि मेरे को ब्लेम करेंगे लास्ट में आपकी सर आपने बताया था, आपने बताया था। मैं तो चीजें सामने रखूंगा, जैसे कि मैं आपको लास्ट कुछ चीजें सामने ये रखता हूं आपके कि अगर आप देखोगे कि पहले कुछ पेपरों में कैसी क्वेश्चंस आए हैं, जैसे कि मैं आपको आरएसी दिखाता हूं। आरएसी का तो चलो सिलेबस में आप देखोगे, मैं आपको डीजल मैकेनिक और हीट इंजन, चलो हीट इंजन दिखाता हूं पहले। मैं आपको हीट इंजन का कोई पेपर दिखाता हूं जिससे आपको आइडिया लगेगा कि हीट इंजन में किस तरह के क्वेश्चन जो हैं वो पहले पूछे गए हैं। तो यहाँ पे मैं एक पेपर ओपन कर लेता हूं और उसमें मैं सीधा ट्रेड टेस्ट पे पहुंच जाता हूं, पार्ट बी पे, कुछ ऐसे। अब देखो नोट करिएगा, मेरी बात ध्यान से सुनेगा। जैसे ये है आपका हीट इंजन का पेपर, हाँ, this is your heat engine paper. तो हीट इंजन के पेपर को अगर आप खोलोगे तो किस तरह के क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिए मेरी बात, ठीक है, ठीक है। जैसे to increase the output voltage battery cells are connected in, output voltage को इंक्रीज करने के लिए बैटरी सेल्स को हम कैसे कनेक्ट करेंगे, सीरीज में कि पैरेलल में। अब ये बताइए क्वेश्चन किस तरफ का हो गया, ये बैटरी का हो गया, ये आईसी इंजन का क्वेश्चन नहीं है, ये एक्चुअली में ऑटोमोबाइल बेस्ड क्वेश्चन हो गया जिसमें इलेक्ट्रिक सिस्टम भी पढ़ते हैं हम। तो ये क्वेश्चन किसका हो गया, ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग का। ध्यान से सुनिएगा, किसका हो गया, ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग का। क्लियर है। अब इंजन और डीजल मैकेनिक जैसी चीजें रहेंगी तो ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग दिखेगी, हीट इंजन में अच्छी खासी देखने को मिलेगी। आगे चलें, अगला क्वेश्चन देखो, Ackermann steering gear consist of. अब ये टोम का आ गया देखो क्वेश्चन, थोड़ा बहुत क्या आ गया इसमें, टोम आ गया। टोम मतलब इंजन की मैकेनिज्म से रिलेटेड क्वेश्चन भी आ गया। एग्जैक्ट टोम ना बोले तो इंजन के मैकेनिज्म रिलेटेड क्वेश्चन भी आ गया कि स्लाइडिंग पेयर से बनता है एकरमैन की किससे, तो आपको पता है एकरमैन में जो है वो टर्निंग पेयर्स होते हैं सारे, और डेविस में जो है वो स्लाइडिंग पेयर होते हैं। तो क्वेश्चन आसान है, डिप्लोमा लेवल पे आराम से सॉल्व हो जाएगा। इधर आ जाओ, what is the term use for opening and closing valve in relation of piston movement, ठीक है ना। पिस्टन मूवमेंट के लिए जो हम ओपन क्लोज करते हैं वो हम किससे सेट करते हैं, वॉल्व टाइमिंग से। तो मतलब यहाँ पे आप थोड़ा सा कॉन्फिडेंस बढ़ रहा है, तो देखो थर्मल रिलेटेड क्वेश्चन आप फिर भी कर लोगे आराम से। यहाँ पे piston subjected to high pressure, piston का कौन सा पार्ट है जिसमें सबसे ज्यादा हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर लगता है, तो land, skirt, crown, ring section, तो you know that the crown, crown part जिसमें सबसे ज्यादा हाई प्रेशर टेम्परेचर। अब देखो थर्मल में कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत थोड़ी सी कहाँ आती है मैं बताता हूँ आपको। जैसे थर्मल तक देखो कोई समस्या नहीं है, thermal, IC engine, mix question, automobile, IC engine, specially automobile और आईसी इंजन, इनके कॉम्बिनेशन पे क्वेश्चन है। और आईसी इंजन के जितने भी क्वेश्चन है वो आपके सब पेपर में हेल्प करेंगे, अदर पेपर्स में भी, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप देखो तो यहाँ पे कुछ क्वेश्चन कैसे होते हैं, जैसे कि, जैसे कि ये है a triangle file is used for. अब ये आ गया टूल्स पे बेस्ड, और टूल्स आएगा ही आएगा। A triangle file is used for, triangle file जो है वो काय के लिए यूज होती है, ग्रूव कटिंग के लिए, ठीक है ना। ऐसे ही क्वेश्चन आ गया, कैसा, जैसे कि देखो इंजन, इंजन सिस्टम कोई दिक्कत, जैसे the instrument used to measure crank journal diameter, crank का जर्नल डायमीटर मेजर करने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज होगा, तो आपने कहा आउटसाइड माइक्रोमीटर, समझ रहे ना। तो अब ये इंस्ट्रूमेंट बेस्ड क्वेश्चन हो गया, लेकिन बेस्ड किस पे है, इंजन पे ही बेस्ड है, कि इंजन को, इंजन की चीजें मेजर करने के लिए कैसे कैसे इंस्ट्रूमेंट यूज होते हैं, ठीक है। इधर देखो ब्रेजिंग के ऊपर क्वेश्चन आ गया। अब ब्रेजिंग के ऊपर कैसा क्वेश्चन है देखो, in brazing which property of filler metal makes it flow in small clearance, ठीक है। स्मॉल क्लियरेंस में किस, जो कौन सी प्रॉपर्टी मैटर करती है ब्रेजिंग में, कैपिलैरिटी। अब देखो ये ब्रेजिंग वेल्डिंग का क्वेश्चन आ गया, समझ में। आगे चलो, आगे चलो। अब देखो सॉफ्ट सोल्डर की कंपोजिशन क्या है, देख रहे हो। अब एक अंतर बताऊंगा मैं आपको। देखो हीट इंजन में थर्मल भी आ रखी है, मतलब थर्मल मतलब हीट इंजन में ऑटोमोबाइल भी है, आईसी इंजन भी है, और आपकी इंस्ट्रूमेंट भी है, और आपकी क्या है, प्रोडक्शन भी है, प्रोडक्शन भी है, ठीक है ना। वेल्डिंग है, वेल्डिंग है। Scriber is used for, scriber marking के लिए यूज होता है, ये चलो टूल से ले लो। अब देखो taper roller bearing is used for, तो टेपर रोलर बियरिंग जो है वो कहीं के लिए यूज होता है, समझ रहे ना, कहाँ यूज होता है। तो बियरिंग का क्वेश्चन भी है आपका, एमडी का थोड़ा बहुत यहाँ पे। Which of this is best way to clean oily floor, चलो चलो आगे चलो, आगे चलो, सब ऑटोमोबाइल है, ऑटोमोबाइल है, आईसी इंजन है, ठीक है। ये बताता हूँ मैं आपको कहाँ कहाँ अलग अलग है। आप देखो which type of rolling bearing supports load acting on the axis of the, अब देखो एमडी बियरिंग के ऊपर अच्छे खासे क्वेश्चन है यहाँ पे, ठीक है ना। आगे चलो ब्रेज वेल्डिंग दोबारा आ गया, देखो ब्रेजिंग ब्रेजिंग पे तीन चार क्वेश्चन आ चुके हैं अभी तक, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है कि the reason of the front wheel of tractor being smaller than the rear wheel, उसका क्या रीजन है कि फ्रंट व्हील छोटे होते हैं, बड़े पीछे जो ट्रैक्टर के बड़े व्हील होते हैं, ठीक है। ये भी एक क्वेश्चन हो गया। आगे चलो, ये देख लो बच्चों पेपर आप लोग ध्यान नहीं दोगे इसलिए मैं चीजें बता रहा हूँ यहाँ पे क्या अलग अलग है, फिर मैं भी लिखूंगा भी प्रॉपर, ठीक है। अब ये देखिए यहाँ पे आईसी इंजन, आईसी इंजन कोई दिक्कत नहीं, आईसी इंजन, आईसी इंजन। अब ये देखो ये क्वेश्चन क्या है, Which one of the following conductor is used in bulb? Bulb में क्या कंडक्टर यूज होता है बच्चों? टंगस्टन। जनरल क्वेश्चन है ये, जनरल क्वेश्चन कि टंगस्टन यूज होता है, ठीक है ना, ये किसी सब्जेक्ट से भी नहीं है। Wheel alignment of toe in toe out automobile का क्वेश्चन है बच्चों, स्टीयरिंग का, ठीक है, ऑटोमोबाइल का क्वेश्चन है, वर्कशॉप का क्वेश्चन है। Ohm's law is not applicable to, ये सब इलेक्ट्रिक सर्किट सिस्टम में पढ़ते हो आप ये क्वेश्चन, इसलिए आ गया है यहाँ पे। चलो automobile, automobile, differential gear mechanism, leaf spring, ठीक है। आगे चलो, एक दो चीजें और दिखाने वाली है यहाँ पे आपको। देखिए जैसे कि एक क्वेश्चन मैं दिखाना चाह रहा था आपको, कहाँ गया <clears throat> ये तो सब ऑटोमोबाइल पे है, हम्म, मटेरियल्स पे है, ठीक है। अगर हम अभी कितने क्वेश्चन लगभग हो गए, ये 75 क्वेश्चन हो गए, देखिए ना लास्ट 75 क्वेश्चन हो गए। अब मैं आपको सिंपल बताऊं तो इस 75 क्वेश्चन को अगर आप देखोगे तो हीट इंजन में, हीट इंजन में आपको मेजरली चीजें क्या-क्या पूछी गई हैं मैं आपको लिख दे रहा हूं ताकि आपको क्लियर हो। हीट इंजन में सबसे ज्यादा जो है वो ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग है, ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग है आपका, प्लस आपका आईसी इंजन है, ठीक है, आईसी इंजन है, प्लस आपका हैंड टूल्स है, हैंड टूल्स प्लस इंस्ट्रूमेंट्स हैं, measuring instrument, instrument for measurement, ठीक है, आपकी वेल्डिंग है, आपकी थोड़ी बहुत कटिंग है, ठीक है ना, प्लस एमडी है, मतलब एमडी जिसमें से सिर्फ बियरिंग पे ही क्वेश्चन थे, एमडी के नाम पे और कुछ नहीं, बियरिंग पे काफी क्वेश्चंस हैं, ठीक है। ये बेसिकली आपका मोटा मोटा अगर मैं 26 मार्क्स लाने की बोलूं तो इनमें से कोई तीन टॉपिक मतलब हैंड टूल्स, इंस्ट्रूमेंट और आईसी इंजन भी अगर आप उठा लेंगे तो 26 मार्क्स आपके आराम से बन जाते हैं। समझ आ रही बात? बट वही है ना कि नॉर्मलाइजेशन का भी ध्यान रखना पड़ता है और दूसरी चीज ये भी ध्यान रखना पड़ता है, ठीक है ना, ये भी ध्यान रखना पड़ता है कि कहीं ना कहीं जो है वो आपके मार्क्स अगर नेगेटिव हो जा रहा है तो उसको भी बैलेंस करें। तो ऐसा नहीं कि 26 मतलब 26, थोड़ा सा ज़्यादा की प्लानिंग आपको करके चलनी पड़ेगी। अब देखो इसी की जगह पे अगर मैं आपको डीजल मैकेनिक की बात करूं, मैकेनिक डीजल की बात करूं, तो वहां क्या इंपॉर्टेंट है या क्या इजी चीज है, तो यहाँ पे मैं आपको दिखा दूं। तो यहाँ देखो थोड़ा बहुत प्रोडक्शन का पार्ट भी ठीक ठाक देखने को मिलता है बच्चों इसमें। लेकिन अगर मैं इधर बात करूं मैकेनिक डीजल की, तो मैकेनिक डीजल का भी आप कोई भी पेपर उठा लो, 2019 का ही उठा लेते हैं।
देखिए मैकेनिक डीजल का अगर मैं पेपर उठाता हूं और मैं पहुंचता हूं इधर ट्रेड में, तो यहां आपको ट्रेड में क्या देखने को मिलेगा बच्चों, मैक्सिममली क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ इंजन, इंजन मतलब ऑटोमोबाइल और आईसी इंजन, ऑटोमोबाइल और आईसी इंजन, ऑटोमोबाइल और IC engine, maximum automobile IC engine और इंस्ट्रूमेंट टूल्स बस। यहां प्रोडक्शन ना के बराबर है, कटिंग वेल्डिंग बहुत ना के बराबर चीजें जो हैं वो पूछी गई हैं। अगर आप पूरा पेपर भी देखोगे तो आपको कहीं नहीं मिलेगा, ठीक है ना, ना के बराबर यहाँ पे प्रोडक्शन, वेल्डिंग, ये चीजें। एक आधा क्वेश्चन कोई है तो है, अगर आप पूरा देखोगे, जैसे एग्जाम पता था, a self starter is also called as, self starter को हम और क्या बोलते हैं, ठीक है। Pistons are made of which of the following material, piston किस मटेरियल से बनाया जाता है, ठीक है। Vehicle vehicular emissions are measured in which of the following unit, vehicle से जो एमिशन आता है उसे किस यूनिट में मेजर करते हैं। Which chisel is used for cutting keyways, कौन सी चीजल का यूज किया जाता है कीवे बनाने के लिए, ठीक है। Which of the following devices used to give specified torque for bolt and nuts. अब देखिए डीजल मैकेनिक में ना कुछ टॉपिक और एक्स्ट्रा आ जाते हैं, स्पेशली जैसे बोल्ट नट्स टाइप के चीजें, ये नट एंड बोल्ट्स इस टाइप का, क्योंकि फास्टनर्स का काफी यूज होता है असेंबली और डिसअसेंबली में, तो डीजल मैकेनिक में नट्स बोल्ट्स फास्टनर्स इनके बारे में भी आपको पढ़ना पड़ेगा, जो कि थोड़ा बहुत हीट इंजन में भी है, लेकिन डीजल मैकेनिक में ज्यादा है, ठीक है। इधर अगर बात करें हम लोग तो यहाँ पे हमारे पास और आ जाते हैं, that is called marine engines are started with the help of which of the following, ठीक है। इधर अगर हम बात करें तो which of the following locking device use to lock the air cleaner, air cleaner को हम किससे लॉकिंग डिवाइस यूज करते हैं। प्रेशर कैप इज यूज, कौन सी प्रेशर कैप यूज की जाती है, ठीक है। इधर अगर हम देखें तो what should be the done if the alternator is producing low current due to, मतलब अच्छी खासी है डीजल मैकेनिक, ऐसा नहीं कि हवा हवा में चीजें पूछी गई हैं, ठीक ठाक क्वेश्चन है। Which of the following is used as anti freeze chemical in coolant, coolant को कूलेंट जम ना जाए उसके लिए कौन सा एंटी फ्रीज केमिकल का यूज किया जाता है, इथाइलिन ग्लाइकोल, आईसी में भी पढ़ते हो आप ये चीज। A fuse in an electric circuit blows as a result of high. तो काफी क्वेश्चन ऐसे भी हैं जो हीट इंजन के ऑटोमोबाइल वाले क्वेश्चन जितने भी हैं वो हीट इंजन और डीजल मैकेनिक दोनों के मैच करते हैं, बस यहाँ इंजन डीजल ही रहने वाला है बस, ठीक है ना। तो यहाँ बस इंजन डीजल रहने वाला है तो उस पर ज्यादा फोकस रहेगा। अगर आप रेंडमली भी क्वेश्चन कोई उठाएं तो super charging in marine engine use for which of the following purpose, तो डीजल इंजन जो है आपका वो ऐसे ही super charging in marine engine use for which of the following purpose, super charging क्यों यूज करते हैं, to increase the engine power output, ठीक है, क्लियर है।
क्लियर है, ठीक है ना। देखो बच्चों ये मैं अभी वीडियो लेके आ रहा हूं, अगर आपको स्टिल कोई कंफ्यूजन रहेगा ना तो आप जरूर कमेंट में लिखिएगा, तुरंत मैं जो जितना जल्दी हो सकता है, क्योंकि अभी वीकेंड है, जितना जल्दी हो सकता है आपके लिए दूसरा वीडियो भी ले आऊंगा, ठीक है, अगर आपको थोड़ा कंफ्यूजन रहेगा। यहाँ पे बच्चों ऑटोमोबाइल सबसे ज्यादा है डीजल मैकेनिक में, ठीक है ना, उसके बाद मैं कहूंगा आईसी इंजन है। तो यहाँ पे अगर मैं दिखाऊं आपको तो इधर जो है वो ऑटोमोबाइल, ऑटोमोबाइल मतलब सिर्फ focus on, maximum focus on diesel engine. तो डीजल इंजन में जो ऑटोमोबाइल का पार्ट है वो सबसे ज्यादा है, ठीक है ना। उसके बाद जो है आईसी इंजन काफी, मतलब एक जरा आईसी इंजन अगर हम बात करें ना, ये कंबशन वम्बशन ये ये थोड़ा सा लिमिटेड है, ठीक है ना, लिमिटेड है। आईसी इंजन जो है वो लिमिटेड है, ज्यादा जो है वो ऑटोमोबाइल डीजल इंजन पे ही फोकस है। उसके बाद टूल एंड इंस्ट्रूमेंट जो है, टूल एंड मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट जो है वो हमारे रहेंगे ही रहेंगे, टूल एंड मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट, ठीक है ना, वो हमारे रहेंगे ही रहेंगे for diesel engine only, for diesel engine based ही है हमारे टूल एंड इंस्ट्रूमेंट। और थोड़ा बहुत जो है ये दोनों में पार्ट है, लेकिन इसमें हीट इंजन में ज्यादा पार्ट है, वो है थोड़ा सेफ्टी का पार्ट, ठीक है ना, थोड़ा सा वर्कशॉप सेफ्टी जिसे कहते हैं ना, वर्कशॉप सेफ्टी कि वर्क फ्लोर पे काम कर रहे हैं उसकी सेफ्टी, वो पार्ट इसमें भी है ज्यादा, इसमें नहीं है कम, इसमें ज्यादा नहीं है। तो यहाँ पे अब आप सिलेबस कंपेयर कर सकते हो बच्चों, थोड़ा यहाँ टॉपिक की वैरायटी थोड़ी ज्यादा है, यहाँ टॉपिक की वैरायटी इतनी ज्यादा नहीं है, ज्यादा फोकस सिर्फ डीजल इंजन पे रहने वाला है, ठीक है। 2018 की मुझे याद है मैंने डीजल मैकेनिक ही पढ़ाया था पहले भी ट्रेड 2018 में, और काफी सिलेक्शंस यहाँ पे हुए थे, क्योंकि सीबीटी टू क्वालिफाई करने में जितना मैंने पढ़ाया था उतने में एक महीने में मैंने पढ़ाया था, एक महीने में डीजल मैकेनिक में जितना पढ़ा दिया था उससे बच्चों का हलवा आराम से वो मार्क्स निकल गए थे, मतलब आराम से वो क्वालिफाई कर गए थे। तो इस बार भी बच्चों मैं आपको बता दूं, वो तो मेरा पहला पहला टीचिंग एक्सपीरियंस था आरआरबी के लिए 2018 में, जिसमें मैंने डीजल मैकेनिक पढ़ाया था। लेकिन इस बारी जो है अब तो बहुत बेहतर और बहुत सारे रिसोर्सेज यहाँ क्रिएट हो चुके हैं। तो मैं इसी के साथ आपको एक गुड न्यूज़ देना चाहूंगा बच्चों। आरएसी का क्वेश्चन पेपर बच्चों मैंने निकाल रखा है, तो जो अभी आया है वो इतना क्लियर नहीं है यहाँ पे, ठीक है ना, तो उसका पेपर भी मैं आपको दिखा दूंगा आरएसी का, कल ही दिखा दूंगा आरएसी का पेपर। तो मेरे को जो मिला वो क्लियर नहीं है वो, वो वीडियो में, मतलब दिख नहीं रहा है वो पेपर इतना अच्छा था, पढ़ने में दिक्कत आ रही है, तो वो मैं आपको दिखा दूंगा आरएसी का भी, जिससे अगर आपको आरएसी का डाउट है किसी को तो वो भी मैं दिखा दूंगा आरएसी के कैसे क्वेश्चन है। लेकिन जो मैंने जनरल देखा हुआ आरएसी का, तो इट इज़ नॉट वो आरएसी की जो आप सोचते हैं कि सीओपी निकालने को आ जाएगी या सिर्फ वीसीआरएस पूछ लेगा, वो उस तरह की आरएसी नहीं है, ठीक है। बट फिर भी अगर आपको डाउट है तो मैं बिल्कुल डिस्कशन जो है वो जरूर करूंगा, डिस्कशन आरएसी का पेपर का भी डिस्कशन जरूर करूंगा। अभी तो मैंने ऐसे लिया है, अभी मैं सोच रहा हूं कल परसों में आने वाले आने वाले वीक के अंदर आपको एक एक पेपर भी सॉल्व करवाऊं, जिससे कि आपको आइडिया जाएगा, कम से कम कुछ नहीं तो 40-50 ऐसे क्वेश्चन करवाऊं जिस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ताकि आपको आइडिया लग जाएगा कि डीजल मैकेनिक में कैसे लेवल पे क्वेश्चन आ रहे हैं, कितना टफ, मतलब टफ से टफ और इजी से इजी आपको वहां पे मैं दिखा दूं, और कॉमन क्वेश्चंस भी। क्लियर है? पर आपको ट्रेड फिलहाल भरना है तो ट्रेड अपना चूज करके भर लीजिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे मेरी राय कुछ नहीं है कि डीजल मैकेनिक भरे, हीट इंजन भरे कि आरएसी भरे या फिटर भरे, कुछ भी भरे आप, लेकिन यहाँ पे मैंने आपको चीजें कुछ बता दी हैं, जितना क्लियर मैं कर सकता हूं उतना मैंने अभी क्लियर किया है कि ये ये चीजें इनमें अंतर है, ठीक है। मार्क्स लाना सब में बहुत आसान है, कोई ऐसा मुश्किल नहीं है कि ट्रेड में कोई इतने भी मार्क्स ना ला पाए। अगर आप प्रॉपर एक महीने में एक एक घंटे भी रिवीजन करके चलोगे ना, मतलब 25 से 30 घंटा आखिरी के महीने में, और 25 से 30 घंटा लगा के जो है वो नोट्स बना लोगे, और 25 से 30 घंटा आपने सिर्फ रिवाइज करना है, ठीक है ना, तो आपका ये ट्रेड आराम से 40 से 50 मार्क्स आराम से आप क्लियर कर सकते हो। क्वालिफाई करना है तो 40 से 50 आप मतलब बहुत आसानी से 100% आप जो है वो इसे क्लियर कर सकते हो। क्लियर है? ये चीज का ध्यान रखिएगा। You can easily clear that paper by earning 30 और 40 मार्क्स बहुत आसानी से। लेकिन बात यह है कि थोड़ा सा पढ़ना भी जिस चीज को आसान रहे, नोट्स बनाना आसान रहे, क्योंकि आपको ही पता है कि मार्क्स भले ही 26 लाने हो, लेकिन पढ़ना तो आपको 100 के बराबर पड़ेगा। क्लियर है? पढ़ना तो 100 के बराबर ही पड़ता है। तो इसीलिए कोशिश ये करनी है कि जो पढ़े वो और पेपर में भी हेल्प हो जाए, जो कि मैंने कहा कि दोनों साइड से हेल्प हो सकती है। अगर आप देखिए इन सभी सब्जेक्ट्स में अच्छे हैं तो आप हीट इंजन भरिए। अगर आप कहते हैं कि नहीं सर मैं ज्यादा फोकस नहीं, कंफ्यूजन नहीं कर सकता, मुझे सिर्फ इंजन और टूल्स के बारे में पढ़ना है, तो मैं कहूंगा डीजल मैकेनिक पढ़िए। लेकिन आपको लगता है कि नहीं यार थोड़ा कटिंग वेल्डिंग सब मिला के मैं ज्यादा अच्छा कर सकता हूं, तो ये वाला भरिए ट्रेड, ठीक है। तो मेरी राय सिंपल ये है, क्लियर है। बाकी मैं क्लासेस किसकी कराऊंगा, तो मैं यहाँ पे दो आपको एक प्रॉमिस करता हूं। एक, इस बार मैंने सोचा है कि एक तो जब भी आपका आरआरबी सीबीटी 2, आपको पता है आपका जो पेपर है सीबीटी 2, वो अगस्त में सीबीटी 1 का रिजल्ट आएगा, अगस्त में सीबीटी 1 का रिजल्ट आएगा और सितंबर में सीबीटी 2 हो जाएगा, ये उन्होंने बोला है ना। तो there is only 1 month and that 1 month में आप जो है वो पार्ट ए की तैयारी करेंगे, पार्ट, पार्ट बी को आप सिर्फ क्या कर पाएंगे, रिवाइज कर पाएंगे। तो जरूरी है कि अभी आप पार्ट, पार्ट बी के सिर्फ नोट्स बना लें किसी तरह से कि भैया क्या क्या रिवाइज करना है, इतना कर लें बस।
ठीक है ना। हाँ दुर्गेश देखो वही मैंने कहा अपना अपना कॉन्फिडेंस, जिस बच्चे का देखो ना, अगर आप सिलेबस समझते हैं फिटर भी कोई मुश्किल थोड़ी ना, फिटर में भी सब कुछ आता है, वेल्डिंग आती है, कटिंग आती है, ठीक है ना, फिटिंग आती है, वर्कशॉप आता है, टूल इंस्ट्रूमेंट, फिटर में भी बहुत कुछ है। अगर आप चाहें तो वहां भी तीस मार्क्स बहुत आसानी से ला सकते हैं आप, ठीक है ना। और फिटर में तो हमारा कोर्स ऑलरेडी अवेलेबल है फिटर का, तो अगर आप वो कोर्स देखेंगे ऑटोमेटिकली ले आएंगे। तो फिटर का तो ऑलरेडी कोर्स अवेलेबल है हमारे पास। बाकी मैं जो इधर की बात कर रहा हूँ, डीजल मैकेनिक हो, हीट इंजन हो, अगर आप चाहेंगे इनमें से कोई ट्रेड आप तैयार कर रहे हैं तो मैं बच्चों आपको एक सिंपल सा वादा ये करना चाहता हूं कि जो पार्ट बी के नोट्स हैं, ठीक है, अभी चल रहा है फरवरी, फरवरी एंड से, फरवरी एंड से लगभग हम इसकी क्लासेस स्टार्ट करेंगे पार्ट बी के नोट्स के। अभी आप पार्ट ए पे फोकस करो, मतलब अभी आप सीबीटी वन की तैयारी करो। सीबीटी टू के पार्ट बी के जो नोट्स मेकिंग है, प्रॉपर नोट्स मेकिंग, तो बच्चों जैसा कि सभी बच्चे हमेशा कहते हैं कि कोचिंग हम तो जो है वो पैसे कमाने आए हैं, ठीक है, बिल्कुल पैसे कमाने आए हैं, लेकिन उतने कमाने आए हैं जिसमें हमारे खर्चे निकल जाएं, ठीक है। लेकिन उसके बावजूद भी, ठीक है, कुछ बच्चे ऐसे हैं जो रियली में नीडी हैं और रियली में अप्रिशिएट करते हैं चीजों को, सिर्फ उनके लिए। जो फालतू कमेंट करते हैं उनके लिए तो मैं कह ही नहीं रहा हूं, लेकिन जो रियली में करते हैं बच्चों तो उनके लिए बता दूं, ये नोट्स मेकिंग जो है कंप्लीट आपको सीबीटी टू के पार्ट, देखिए सीबीटी वन आप लीजिए, हमारे प्लेटफॉर्म पे भी कोर्स अवेलेबल है, धक्का पे लीजिए सीबीटी वन, अच्छे से तैयारी करिए। लेकिन सीबीटी टू के लिए पार्ट बी के लिए स्पेशली ट्रेड टेस्ट के लिए आपको मैं बच्चों कह रहा हूं, अगर आप यहाँ हमारे प्लेटफॉर्म के बच्चे हैं या अदर भी कोई हैं, किसी से भी कोर्स लेने की आपको जरूरत नहीं है। पार्ट बी के थ्योरी पार्ट मतलब कंप्लीट नोट्स के लिए प्रैक्टिस प्रैक्टिस आप करें, लेकिन कंप्लीट नोट्स के लिए आपको किसी से भी कोर्स लेने की जरूरत नहीं है, ना बाहर से, ना अंदर से, ना हमसे, ना किसी से। आप सिर्फ क्या करें, आप नोट्स मेकिंग के लिए मेरे यूट्यूब का पूरा पूरा सीरीज जो कि फरवरी एंड में लॉन्च होगा, लाइव लाइव लॉन्च होगा फरवरी एंड में, यूट्यूब की ये सीरीज मेरी फॉलो करें। जैसे मैंने 2018 में कराया था उससे बेहतर आपको इस बार मिलेगा, और ये कंप्लीटली मैं आपको यूट्यूब में ही करवा दूंगा। जैसा कि मेरा विचार है कि थ्योरी मतलब जो कंप्लीट लेक्चर्स हैं, नोट्स, वो यूट्यूब पे करवाऊं, ठीक है, और ऐप में सिर्फ प्रैक्टिस करवाऊं, ठीक है ना, ऐप में सिर्फ प्रैक्टिस करवाऊं। इससे किसी को कोर्स भी नहीं लेना पड़ेगा सीबीटी टू के लिए अकेले अलग से, और यहां पे आपको मेरे साथ आराम से तैयारी भी हो जाएगी, ठीक है। अगर आपको ये मेरा विचार ठीक लगता है तो जुड़े रहिएगा चैनल से और लोगों को भी जोड़ दीजिएगा, ताकि इस महीने के एंड से हम लोग सीबीटी टू के बस नोट्स बना के रख लेंगे एक महीने में कि भैया जब भी सीबीटी टू का पार्ट भी रिवाइज करना है मैं ये नोट्स रिवाइज करूंगा, बस। फरवरी टू मार्च मतलब मार्च टू अप्रैल हम सिर्फ नोट्स बना के किनारे रख देंगे, उसके बाद हम सीधा निकालेंगे नोट्स को सीबीटी वन के बाद और रिवाइज करा और आराम से काम हो गया। और इजी वे में नोट्स बनवाऊंगा, चीजें पूरी की पूरी यहीं पर यूट्यूब में करवा दूंगा आपको। लेकिन क्या करवाऊंगा, मैकेनिक डीजल करवाऊंगा कि हीट इंजन करवाऊंगा, कि फिटर, फिटर तो खैर हमारा ऑलरेडी अवेलेबल है कोर्स, लेकिन मैकेनिक डीजल कराऊंगा, हीट इंजन कराऊंगा, ये डिपेंड करेगा कि मैक्सिमम बच्चे किस ट्रेड की तरफ जा रहे हैं, ठीक है ना। ये मैं पहले ही बोल दूं बच्चे, बाद में नाराज मत होइएगा कि सर आप ये करवाएंगे आप वो करवाएंगे। तो मैंने यही बोला, मैं वही प्रिपरेशन कराऊंगा जो ट्रेड आपने मैक्सिमम लोगों ने भरा हुआ होगा, ठीक है। बाकी अगर आप अभी डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं तो एक आध दिन और रुकिए, मैं पेपर भी डिस्कशन कर लेता हूं। आप ये समझ लीजिए, पर दस तारीख, दस तारीख से पहले पहले अपने फॉर्म जरूर भर लीजिएगा, लेट मत करिएगा, ठीक है ना। दस तारीख से पहले अपने फॉर्म जरूर भर लीजिएगा, लेट मत करिएगा और इससे ज़्यादा डिले मत करिएगा। मैं कोशिश करूंगा और भी ज़्यादा आपको क्लैरिटी देने की, एक एक पेपर सॉल्व करवाने की, आरएसी का, डीजल मैकेनिक का और इसका that is called heat engine का, जिससे कि आपको और क्लैरिटी मिल जाएगी। तो अगर आप आज 50% भी समझे हैं कि 50% भी समझे हैं आपकी इन ट्रेड्स में ये है, तो पेपर करके और 100% समझ पाएंगे कि कौन सा ट्रेड आपके लिए बेहतर है, कौन सा आपको कॉन्फिडेंस दे रहा है, ठीक है ना। पर उसके लिए वही है ना, उसके लिए मुझे कंपैरेटिव पेपर बनाना पड़ेगा, ये नहीं कि एक से टफ उठा ली एक से आसान, थोड़ा कंपैरेटिव पेपर देना पड़ेगा कि क्या एक जैसा पेपर कैसा रहेगा। लेकिन यहाँ पे मैंने आपको बोला कि सीबीटी टू पार्ट बी, पहले ही बोल रहा हूं बच्चों, सीबीटी टू पार्ट बी ये मत करना, CBT two part B trade, कोई एक ट्रेड, ठीक है, ज्यादा नहीं, कोई एक ट्रेड का कोर्स जो है वो यूट्यूब पे फ्री रहेगा, यूट्यूब पे फ्री रहेगा लाइव, वो भी कोई रिकॉर्डेड नहीं, लाइव, ठीक है, बाय मी, मेरे द्वारा, ये भी नहीं कि कोई और करवाएगा, मेरे द्वारा, ठीक है। लेकिन उसके लिए सीबीटी वन आप जो कर सकते हैं, सीबीटी वन का हमारा जो कोर्स है उसको लीजिए, ठीक है, क्योंकि इसको कराने का भी खर्चा इसी से निकलना है। पर बात है कि आप लीजिए तभी जब आपको यहाँ का समझ में आता है सीबीटी वन, यहाँ के टीचर का समझ में आता है, तभी सीबीटी वन पे जाएगा, ठीक है ना। ये मैं सिंपल कह रहा हूँ, जो कि हम कोर्स लॉन्च कर चुके हैं, ठीक है बच्चों। अगर आप डीजल मैकेनिक भरेंगे तो मैं डीजल मैकेनिक करवाऊंगा, अगर आप हीट इंजन भरेंगे तो मैं हीट इंजन करवाऊंगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। तो वो मैं पोल के माध्यम से आप लोगों से जान जाऊंगा, जिसका भी पोल, चाहे वो 60% डीजल मैकेनिक हो, ठीक है, या 50% हो, या 49 हो, एक 51 हो, तो जो 51 होगा उसको कराऊंगा। क्लियर है? तो बड़ा सिंपल सा है, ठीक है। तो जल्दी मैं लेके आऊंगा बच्चों आप लोगों के लिए एक एक ट्रेड्स के क्वेश्चंस, हर ट्रेड्स के एक क्वेश्चन सेट लेके आऊंगा, जिससे कि आपको क्वेश्चन के लेवल का अंदाजा भी लग जाएगा। तो अगला वीडियो का वेट करिएगा मेरा, इसी वीक में आने वाला है क्वेश्चन पेपर का सेट। जितना जल्दी हो सकता है जल्दी लाऊंगा, एक दिन छोड़ के कोशिश करूंगा जल्दी मंडे तक ले आऊं। क्लियर है बच्चों? बस अब आप लोग ये अपने पोल्स में डिसाइड करिए, मैं पोल्स भी करवाता रहूंगा कि डीजल मैकेनिक या हीट इंजन, या कुछ बच्चे आरएसी और फिटर की तरफ भी जा रहे हैं, वो अच्छी बात है, ठीक है। चलिए, मैंने तो सिर्फ डीजल मैकेनिक हीट इंजन बच्चों इसलिए छांटा है आप लोगों के लिए कि वो उसका पड़ावा खराब नहीं जाएगा ज्यादा, उसका पड़ावा दूसरे एग्जाम्स में भी यूटिलाइज हो जाएगा, तो बहुत ज्यादा टाइम वेस्टेज आपका नहीं है, सिर्फ इसलिए। क्लियर है?
पोल जल्दी करवा दीजिए, कल करवा देंगे बच्चे पोल, कल करवा देंगे, आज थोड़ा सोचने दो बच्चों को, ठीक है, अपने दिमाग से सोचने दो, कल करवा देंगे हम पोल कि कौन से ट्रेड्स पे बच्चे ज्यादा फोकस कर रहे हैं, किधर की तरफ ज्यादा लेना चाह रहे हैं, ताकि हम भी उसी ट्रेड्स की तरफ से मैं आपकी फरवरी में पूरा स्टडी मटेरियल बना लूंगा कि मैं आपको क्या पढ़ाना है और ये वो। लेकिन याद रखिए बच्चों, मैं आपके पूरे पूरे लेक्चर्स पढ़ाऊंगा पूरा कंप्लीटली फ्री आपको, लेकिन प्रैक्टिस जो है, प्रैक्टिस जो है वो मैं ऐप में करवाऊंगा, ठीक है ना। प्रैक्टिस जो है ऐप में कराऊंगा, बड़ी क्लियरली चीजें बता रहा हूँ। प्रैक्टिस मतलब एमसीक्यूज जो है वो ऐप में करवा दूंगा, क्योंकि एक तो वो चीप पड़ जाता है सब बच्चे को प्रैक्टिस करना, और दूसरा ये है कि हमारा भी जो है वो ऐप रन हो जाता है और चीजें चलती रहती हैं स्मूथली, ठीक है। क्योंकि कहीं ना कहीं सोल्यूशन तो ये निकालना पड़ता है ना चीजें कि आप भी चलते रहें और हम भी चलते रहें, तो उस वजह से कह रहा हूँ। लेकिन इस, और इतना क्लियरली कोई नहीं बताता है, सब घुमा फिरा के कुछ ना कुछ ऑफर बना के चीजें बताते हैं आपको। मैं आपको क्लियर क्लियर बता रहा हूँ कि मेरा मन है कि डिटेल में हर बच्चे को पढ़ाऊं, इतना जो मास है ट्रेड का, क्यों? क्योंकि ये मेरी उस चीज जर्नी से जुड़ा हुआ है। आरआरबी का डीजल मैकेनिक या इस तरह का ट्रेड जो है वो ट्रेड की तैयारी मेरी उस टाइम से जुड़ी हुई है जब मैंने स्टार्ट किया था। तो मेरा बिल्कुल मन नहीं है उस चीज़ को बेचने का या उस चीज़ को पेड कोर्स लाने का, इसलिए मैं नहीं चाहता कि आपको किसी भी तरह के ट्रेड के लिए, ठीक है ना, किसी और पे डिपेंड होने की ज़रूरत है। फ्री में आपको क्वालिटी टॉप नॉच कंटेंट मिलेगा, जिसको पढ़ के मैं गारंटी दे रहा हूँ कि गारंटी कह रहा साहब बोलना नहीं चाहिए, अब कोचिंग लॉ के अकॉर्डिंग गारंटी किसी चीज़ की नहीं बोली जाती, लेकिन यह है कि आराम से क्वालिफाई तो आप आराम से कर जाएंगे बहुत आसानी से। क्लियर है? पोल जो है बच्चों यूट्यूब में ही करवाया जाएगा कल सुबह, ठीक है। अभी अनिमेश जी अभी ये सब टेंशन ना लीजिए कि प्रैक्टिस फुल कोर्स में होगा कि नहीं, वो प्रैक्टिस का प्रैक्टिस में देखेंगे, अभी प्रैक्टिस की बात ही नहीं कर रहे हैं। पहले पढ़ तो लो, पहले पढ़ तो लो, नोट्स तो बना लो, प्रैक्टिस तो हो जाएगी बाद में, पहले पढ़ लो, नोट्स बना लो, उसके बाद बात की बात है। लेकिन कब? फरवरी एंड में स्टार्ट करेंगे, ठीक है, फरवरी एंड में, March to April, March to April में पूरा का पूरा सिलेबस आपको नोट्स बनवा दूंगा बस आपको। पर तब तक यह करना है कि चैनल पे मैक्सिमम बच्चे जोड़ने हैं, ठीक है, जो कि फ्री में क्लास को करेंगे, ठीक है। उसके लिए मैं अलग से भी आपका एक नोटिस निकालूंगा, अलग से भी वीडियो लूंगा, ठीक है, क्लास से पहले, पर पहले ट्रेड डिसाइड हो जाए उसके बाद। Thank you very much guys, thank you very much, मिलते हैं अगले। और प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए बच्चों जो भी डाउट है, स्टिल आपको कुछ लगता है कि नहीं आरएसी के बारे में कुछ कहना है, फिटर के बारे में कुछ कहना है, डीजल मैकेनिक के बारे में कुछ कहना है, या फिर आपको जो कहना है हीट इंजन के बारे में, तो प्लीज कमेंट बॉक्स में लिखिए, ठीक है। और कल ही इस पे दोबारा बात करते हैं थोड़ी सी, अगर पेपर करा पाया तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। Thank you very much.